हाय एवरीवन, तो आज मैं आप लोग के लिए बनाने वाली हूँ बहुत ही सिंपल तरीके से फुलझड़ सोडा। फुलझड़ सोडा का नाम सुनते ही बहुत लोग डर जाते हैं क्योंकि ये soda बहुत ज़्यादा ही तीखा होता है। अब इसे आप फुलझड़ सोडा का है या full jar soda का है, जो भी कहे, बट ये बहुत ज़्यादा ही तीखा होता है। बट मैं आज आप लोग को इस तरीके से ये फुलझड़ सोडा बनाना बताऊंगी कि इसे आप लोग आराम से बना भी सकते हो बहुत ही ईजी तरीके से, और इसे आराम से आप लोग पी भी सकते हो। तो जिस जिसने ये फुलझड़ सोडा को अभी तक ट्राई नहीं किया है तो मेरी ये वाली रेसिपी को आप देखो, फॉलो करो और अपने घर में बनाओ और मज़े से फुलझड़ सोडा ट्राई करो। तो सबसे पहले अगर चैनल पर नहीं होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना और वीडियो अच्छी लगी तो एक लाइक ज़रूर कर देना। तो आइए चलिए फुलझड़ सोडा बना लेते हैं। तो फुलझड़ सोडा को सबसे पहले मैंने फोकस किया ग्रीन रखना है। इसे ग्रीन रखने के लिए मैंने यहाँ पुदीने के पत्ते लिया है और थोड़ा सा मैंने इसमें धनिए के पत्ते लिए हैं। एक पिंच मैंने इसमें अदरक ऐड किया है। और मोस्ट इम्पॉर्टेंट बात मैं आपको बताने वाली हूँ, ध्यान से सुनना, मैंने इसमें दो हरी मिर्च ऐड किया है क्योंकि हमें हरी मिर्च को कम ऐड करना है। अगर हम लोग हरी मिर्च कम ऐड करेंगे तो हमारा फुलझड़ सोडा जो है वो तीखा कम होगा, इससे हम लोग आराम से मज़े से फुलझड़ सोडा पी सकते हैं। तो यहाँ मैंने मिक्सर के जार में इन सारे चीज़ों को डाल दिया है। उसके बाद मैं इसमें थोड़ा सा नमक डाल दूंगी, थोड़ा सा चाट मसाला पाउडर, जीरा पाउडर डाल देंगे एक चौथाई चम्मच, हाफ लेमन का जूस डाल देंगे एक चौथाई चम्मच मैं इसमें जलजीरा पाउडर ऐड करूंगी, चार से पाँच आइस क्यूब, जार के ढक्कन को लगा के हमें इसे ब्लेंड कर लेना है। और हाँ फ्रेंड्स, अगर आप लोगों को तीखा बिल्कुल ना पसंद हो तो आप इसमें एक चम्मच शुगर का यूज़ कर सकते हैं, बट मैंने यहाँ शुगर का यूज़ नहीं किया है। उसके बाद मैं इस चटनी को इस शॉर्ट्स ग्लास में डाल दूंगी। उसके बाद आपने चाहा तो soda या फिर स्प्राइट ले सकते हैं, बट इसका ढक्कन खुलना नहीं चाहिए, बिल्कुल फ्रेश soda या फिर स्प्राइट रहना चाहिए, क्योंकि आप दो तीन घंटा पहले इसके ढक्कन को खोल देंगे तो वो मज़ा नहीं आएगा जो अभी मैं ये फुलझड़ सोडा में मज़ा आपको दिखा रही हूँ। ये देखिए, बिल्कुल इस तरीके से हमें शॉर्ट्स को इसमें डाल देना है। उसके बाद इसे हमें फटाक से पी लेना है। बहुत ही सिंपल, इजी और मज़ेदार से ये फुलझड़ सोडा की recipe मैं आप लोग के लिए लेकर आई हूँ, जिसे आप लोग आराम से पी सकते हो। तो आप लोग इसे ट्राई करो। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करना, चैनल पे तो सब्सक्राइब करना। चलो बाय।